देश के हर इंसान के दिल में एक ख्वाब होता है, उस ख्वाब के साथ उसके मन में कुछ विचार भी होता है, आइडियाज भी होते हैं कुछ लोग के आइडियाज हर दिन पैदा होते हैं और शामश होते होते बाल मुर्ति हो जाता है लेकिन कुछ लोग होते हैं कि आइडिया के साथ इन्वाल्व हो जाते हैं, वो उससे बहार नहीं निकलते हैं, और पुरा परिवार परिशान हो जाते हैं, कि ये कुछ करता नहीं, बस इसी में लगा रहता है, किसी से बात नहीं करता है, यार दोस्तों से नहीं मिल रहा है, क् पागल तो नहीं हो गया, लेकिन वही एक दिन कुछ कमाल करके दिखा देता है, तब पूरे परिवार को लगता है, नहीं साथ इसमें तो पहले से ही अथा था, क्योंकि जादा तार ये फास जन्रेशन एंट्रेपिनर है, और जब कुछ सोचा हो है, नहीं भीटे, अपना काम नहीं तो कहीं नोकरी कर ले, शुरू में जब दोस्तों ने सुना होगा, बहुत मजाक उड़ाया होगा, उपास किया होगा, जाते आते आते आपको उसी उप्राम से सुनाते होगे, ये कुछ करने वाला है, ये करने वाला है, फिस एक पल आया होगा, सारी दोर विरोध होगा है सब दूर परिवार के लोगों ने विरोध कि ओग नहीं है नहीं करना है जाओ नोक्री कर लो उस विरोध के बावजूद भी जो ठीके होंगे आज सब लोग कहते होंगे कि हार इसने तो कमाल करती है कुछ ऐसा मुझे भी करना है हर किसी के स्टार्ट अप की जिन्दगी की यही कहानी है विशाल और सफल कारोबार का निरिमान करने के लिए अब सफलताओं से बचा नहीं जा सकता जो पानी से भागता है वो कभी तैरना नहीं सिख सकता एक बार तो डूमना ही पड़ता है तब जाकर के तैरना जिरू होती ह हैं तो जो करता है उसी को दिखता है क्या होने वाला है और उनको वही दिखता है यह पांडल है तो एक भीतर से उर्जा हो थी वीतर मैं सपने होते हैं उसके साथ खब जाने का Iaráदा होता है तब अंत्या करके परिष्टिया फलक पожет मिसका करके कि जिसके कारण किसी की जिन्दगी में मैं काम आऊं मैं वो कच करके दिखाऊं कि मेरे देश को एक कदम आगे ले जाने में मेरा भी कोई योगदा आख ये तना भी अगर सपना ले करके हम चलते हैं हम बहुत कुछ कर सकते हैं जब तक हम जंदवा रहेंगे तब तक समश्या रहेगी जिस समस्या खतम हो गई है समयलोin जिन्दगी खतम हो गई है और जब आपकीerson कोई समस्या ना हो तो घुटनों के बल बैठ जाना और उपर देखके बोलना भरोसा खतम हो गया क्या अगर नहीं तो समस्या भेज निपट लूगा चिंता मत कर जंगल में सुबह जब हिरन जाकता है तो सोचता है आज अगर मैं जीजान से नहीं भागा तो मारा जाओंगा उसी सुबह एक शेर जाका है और सोचता है आज अगर जीजान से नहीं भागा तो मैं भूका मर जाओंगा शेर हो यहरन भागना तो पड़े जब कोई पूछे मेरे बारे में तो मेरी ये पहचान लिख देना उठाना मेरा कमांडो डेगर और छाती पे हिंदुस्तान लिख देना कोई पूछे पागल था वो कौन तो भगत सिंग और क्रांतिकारियों का चेला और एंकलाब का गुलाम लिख देना और बचा हो जो जिसम में लहू मेरे निकालना उसे फेकना जमी पे और मा तुझे सलाम लिख देना जब तक तोड़ेगे नई तब तक छोड़ेगे बहुते लंबा दंगल चिलेगा रे तो रहा है तो यार है तो यार है